हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माई चैनल कैसे हैं आप आई हो पच्छी होंगे कि देखिए आज में क्रोशिया से बना हुआ न्यू पैटर्न लेकर आई हूं जो बहुत ही सुन्दर दिखाई देता है यह किसी भी प्रोजेक्ट पर इस्तमाल कर लें बेबी ब्लैंकेट पर स् पैटर्न को यूज करें और इसमें देखो वोल्स वगर अभी नहीं है बहुत ही सुन्दर डिजाइन है तो मेरा डिजाइन आपको पसंद आए तो लाइक सस्क्राइब करना बिल्कुल ना बूला जो भी कोईन मेरी चैनल पर नया आया है वह सस्क्राइब करें और जो जिसक नंबर का क्रोसिया है और यह भूलन है तो यह टू प्लस टू प्लस के स्टीच इसमें लिए जाते हैं तू प्लस टू प्लस करके इसमें चैन बनानी होती है तो जितने आप चोड़ाई चाहते हैं उसे साथ से चैन बना ले यह देखो पहले हम इस तरह से एक नौट आएंगे दो तीन चार पाट छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोड़ा तंदरा सोला सुत्रा अठारा देखो मैंना अठारा चैन बनाएं अब देखो फर्स्ट इसमें ही हम सिंगल क्रोसिया बनाएंगे इस तरह से पर्स्ट रूम में तुरी रूम में हम सिंगल क्रोसिया बनाके कंप्लीट करेंगे इस तरह से यह देखो फ्रेंड्स मैंने फर्स्ट रूम में सिंगल क्रोसिया बनाके कंप्लीट कर लिया अब सेकिंड रूम में हम एक, दो, तीन चैन बनाएंगे तीन चैन बनाने के बाद देखो इसमें से हम डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से सेकंड रो में पूरे में हम डबल क्रोशिया बनाके कम्प्लेट करेंगे ऑ만गे बनाएंगे इसका में देखों करेंगे इसका में बनाएंगे अ उपक्षणी ल कत रुप य है यह इस जाएंगे टो यह in रहुबल अ घब आठाएंगे ऑनाएंगे कर दो शीज रह वे शे दो आएंगे कि यह देखें सेकिंड रो में मैंने डबल क्रोशिया बना लिया है अब थर्ड रो में एक दो तीन चैन बनाएंगे तीन चैन बनाने के बाद यह देखो फर्ष्ट में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे इसमें अब यह देखो यह हमारा यह नीचे का डबल क्रोशिया है इसमें ऐसे हम ऐसे करके तीन लूप बनाएंगे एक दो तीन तीन लूप बनाएंगे फिर इसको इस तरह निकालेंगे ऐसे करते हैं ऐसे बनाएंगे फिर हम साथ वाले में एक डबल प्रोश यह बनाएंगे फिर देखो नेक्स्ट में फिर हम इस तरह से लूप बनाएंगे तीन एक दो तीन लूप बनाएंगे इस तरह से फूरी रो ऐसे हम एक डबल प्रोश यह बीच में बनाएंगे और फिर नेक्स्ट में से इस तरह से लूप बनाएंगे तीन इस तरह से ऐसे हमारे यह ऐसे डिजाइन बनेगा फिर एक डबल प्रोश यह बनाएंगे फिर देखो आसे फिर एक डबल प्रोश यह बनाएंगे फिर तीन लूप बनाएंगे फिर एक डबल प्रोश यह बनाएंगे फिर तीन लूप बनाएंगे फिर एक डबल प्रोश यह बनाएंगे फिर एक डबल प्रोश यह बनाएंगे फिर देखो लास्ट में एक खाम यहाँ पर डबल प्रोश यह बनाएंगे इस तरह से हमारी पूरी रोव बनेगी यह देखो कितने सुन्दर लग रही है अब इसके बाद हम फिर तीन चैन बनाएंगे एक दो तीन चैन बनाएंगे फिर यह देखो इसमें हम फिर डबल प्रोश यह बनाएंगे इस तरह से पूरी रोव में हम डवर क्रोस्या ही बनाएंगे जैसे नीचे बनाया था हरे खोल में से डवर क्रोस्या हमको बनाना है पूरी रो इसी तरह हाँ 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 यह देखो पूरा इस्तरह आएगा और लास्ट यह यहाँ पर बैक साइड में इस्तरह आएगा और राइक साइड में इस्तरह आएगा और यह देखो फिर तीन चैन बनाएंगे दो तीन चैन बनाएंगे यह देखो यह फर्स्ट में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे जैसे पहले हमने बनाया था और यह इसके उपर है इसके उपर ही हम यहाँ पर इसके उपर हम यह लूप बनाएंगे तीन एक दो तीन तीन लूप बनाएंगे फ्रेंड और फिर ऐसे बनाएंगे बबल टाइप में फिर यह नेक्स्ट में हम एक डबल क्रोश से बनाएंगे पिर नेक्स्ट में बबल बनाएंगे जैसे तीन लूप बनाने के बाद इस तरह से लूप बनाएंगे तीन ऐसे जैसे हमने नीचे वर्ली रूप बनाएंगे बस यह एक लूप पर एक ऐसे ही बनेगा डिजाइन एक डो तीन तीन लूप बनाएंगे इस तरह से तीन दबल क्रोश से बनाएंगे फिर एक लूप बनाएंगे एक डो तीन लूप बनाएंगे फिर नेक्स्ट में एक डबल क्रोश यह बनाएंगे फिर देखो इस वाले में हम लूप बनाएंगे एक डो तीन तीन लूप बनाएंगे आसे फिर एक डबल क्रोश यह बनाएंगे फिर लूप बनाएंगे एक डो तीन तीन लूप बनाने को बाद इस तरह से बबल्स बन जाए हमारा पिर ये एक डबल प्रो से बनाएंगे पिर यहां पर तीन लूप बनाएंगे एक दो तीन ये लास्ट में एक हम यहां डबल प्रो से बनाएंगे इस तरह से फ्रेंड्स ये हमारा डिजाइन ये देखो इस तरह चलेगा बार बार रिपीट करेंगे तो ये हमारा ये डिजाइन बन कर आएगा प्रेंड्स मेरा डिजाइन अच्छा लगा हो मेरी वीडियो पसंद आए हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें मेरी चैनल को सब्क्राइब करें जाज़ ज़्यादा शियर करें बेल अइकन जुरूर प्रेस करें थैंक यू गया